हेलो स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि एक बटन के साथ बजर को कैसे ऑन ऑफ करें। जैसे एलईडी हमें सिग्नल देता है ऑन ऑफ के थ्रू, वैसे ही बजर भी हमें एक वॉइस सिग्नल देता है ऑन ऑफ के थ्रू। तो जैसे ही हम बटन को ऑन करेंगे तो ये बजर बजने लग जाएगा और जैसे ही हम बटन को ऑफ करेंगे तो ये बजर ऑफ होने लग जाएगा। ये एक एक्चुएटर्स होता है और इसमें भी एलईडी की तरह पॉजिटिव और नेगेटिव साइड होते हैं। सेम एलईडी की तरह इसका कनेक्शन बनता है। अब हम इसका फटाफट से कोड देख लेते हैं कि इसमें कैसे हमें कोड बनाना है। तो इसके लिए हम सबसे पहले वही बेसिक नीड्स जैसे कि रजिस्टर हमें चाहिए। सेम एलईडी कलेक्शन हमारा इसमें बनेगा। जैसे हम एलईडी के साथ कनेक्शन बनाते हैं वैसे ही बजर का भी कनेक्शन हम बनाते हैं। कनेक्शन में कोई नई बात आपके लिए नहीं आएगी इसमें भी, क्योंकि पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों होते हैं। तो हम फटाफट से कोड देखते हैं और इसको समझते हैं। तो यहाँ पर हमने ये सारे कंपोनेंट ले लिए हैं। सबसे पहले इसमें हमें क्या नीड है, arduino board की। arduino board को हम यहाँ पर रोटेट कर देते हैं तो ये arduino board हो गया। इसके बाद हम यहाँ पर ब्रेडबोर्ड ब्रेडबोर्ड ले लिया हमने ये। अब हम यहाँ पर सबसे पहले बटन का कनेक्शन बनाते हैं, क्योंकि बटन का कनेक्शन हमने लास्ट वीडियो में ही देखा है कि बटन को कैसे कनेक्ट किया जाता है। सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस ब्रेडबोर्ड के प्लस और माइनस में सप्लाई दे देंगे। सबसे पहला काम हमारा यही होना चाहिए। तो हम क्या करेंगे, फाइव वोल्ट करंट लेंगे यहाँ से और इसको हम पॉजिटिव वाली साइड पे ऐड कर देंगे। देन इसके बाद हम यहाँ पर नेगेटिव वाली साइड पर जाएंगे और इसमें हम नेगेटिव साइड को भी ऐड कर देंगे, ठीक है। और ये नेगेटिव वाला जो हमारा वायर है ब्लैक कलर में कर देंगे। तो ये पॉजिटिव नेगेटिव अब ये पूरे ब्रेडबोर्ड में आ चुका है। तो हम सबसे पहले बटन का कनेक्शन देखते हैं। तो बटन को लाते हैं यहाँ पर और यहाँ हमने ये लगा दिया। बटन का एक साइड हमको पॉजिटिव मानना होता है और एक साइड हमको नेगेटिव मानना होता है। तो हम क्या करेंगे, लेफ़्ट वाली साइड को नेगेटिव मानेंगे। तो नेगेटिव वाली साइड में हमें जो कनेक्शन बनाना होता है वो रजिस्टर के थ्रू बनाना होता है। तो यहाँ पर जाएंगे, रजिस्टर से कनेक्ट करेंगे। रजिस्टर 200 से 300 के बीच में होना चाहिए, जैसे हमने 250 ओम का ले लिया, ठीक है। इतना आपको समझ में आ रहा है। अब इसके बाद हम इसका जो दूसरा सिरा है वो नेगेटिव वाली सीट से कनेक्ट कर देंगे और ये इसका दूसरा सिरा है वो पॉजिटिव वाले से आपका 5 वोल्ट करंट लेगा, ठीक। तो ये बटन के दोनों सिरे कंप्लीट हो गए। अब हम बटन का सिग्नल कौन से वाले पिन पर रिसीव करना चाहते हैं अब वो बताएंगे हम। वो भी नेगेटिव वाले टर्मिनल का दूसरा सिरा होगा। तो नेगेटिव वाले टर्मिनल के दूसरे सिरे से जाके हम क्या करेंगे, यहाँ पर कोई भी पिन पर कनेक्ट कर देते हैं। तो जैसे हमने लास्ट वीडियो में बारह नंबर पे किया था, हम अभी भी बारह पर कर सकते हैं, बट कोई ऐसी नीड नहीं है, आप किसी भी पिन पे कनेक्ट कर सकते हैं। तो ये बटन का कनेक्शन सेम पुराना ही है। अब हम एलईडी की जगह पे क्या यूज़ कर रहे हैं, बज़र का यूज़ कर रहे हैं। और मैंने अभी बताया कि जो बज़र का कनेक्शन बनता है वो सेम एलईडी की तरह बनता है, यानी कि एलईडी के पॉजिटिव साइड के लिए हम जो चीज़ करते हैं वही हम इसमें भी पॉजिटिव साइड के लिए करेंगे, और नेगेटिव साइड को हम उसमें जीएनडी से जोड़ते हैं, तो इस सेम इसमें भी हम इसको जीएनडी से जोड़ेंगे, क्योंकि दोनों ही एक्चुएटर्स होते हैं, दोनों ही हमें सिग्नल देने का काम करते हैं। जो हमें सिग्नल देते हैं उन्हें हम एक्चुएटर कहते हैं, और जो जिससे हम सिग्नल लेते हैं वो हमारे सेंसर होते हैं। ठीक है, तो ये हमारा नेगेटिव साइड में हो गया। इसके बाद पॉजिटिव साइड में हम क्या करते हैं, रजिस्टर लगाते हैं। तो इसी को हम कॉपी पेस्ट कर लेते हैं। कॉपी पेस्ट करने के बाद यहाँ पर हमने प्लस वाली साइड पर लगा दिया, और इसका जो दूसरा सिरा है वो किसी भी डिजिटल पिन से कनेक्ट कर देंगे। तो सेम हमने ये काम कर दिया, और ये भी सिग्नल दे रहा है, तो हमारा जो यहाँ पर रेड कलर में आ जाएगा। ठीक है, तो ये पूरा इसका कनेक्शन रहेगा। आप इसे एक बार अच्छे से देख सकते हैं, कोई नई बात नहीं है, बस हमने एलईडी की जगह पे बजर का यूज़ कर दिया है। और अब हम चलते हैं कोड की तरफ। तो कोड में हमें अपना जैसा भी हम इसके साथ इंटरफेस करना चाहते हैं वो हमें लिखना होगा। तो यहाँ पर हम सबसे पहले वॉइड सेटअप के अंदर क्या बनाते हैं, अपने एलईडी पिंस और उसका जो इनपुट आउटपुट जो भी है। तो हमने जो बजर यूज़ किया है, अब इसमें बजर को हमने दो नंबर पिन पे यूज़ किया है एज अ आउटपुट, और फिर जो बटन हमने यूज़ किया है पिन मोड बटन हमने कौन से नंबर पिन पे लगाया है, बारह नंबर पिन पर लगाया है और, और एज एन इनपुट लगाया हुआ है। ठीक है, तो यहाँ पर मैं कमेंट करके लिख देता हूँ कि कौन सा किसके लिए मैंने लिखा है। ये वाला है आपका बजर के लिए और ये है हमारा बटन के लिए। ठीक है, तो बटन से हमें पता है, बटन से हमें एक सिग्नल रिसीव होता है जो ज़ीरो और वन के उसमें होता है। ज़ीरो मतलब ऑफ स्टेट और हमारा जो वन होता है वो उसका मतलब होता है ऑन स्टेट। तो सबसे पहले हम वो सिग्नल रिसीव करेंगे। तो सिग्नल रिसीव करने के लिए मैंने आपको बताया हुआ है डिजिटल रीड फंक्शन हम यूज़ करते हैं और उसका पिन नंबर बताते हैं जिस पिन पर सिग्नल आ रहे हैं। बारह नंबर पिन पर सिग्नल आ रहा है, बटन को हमने बारह नंबर पिन से कनेक्ट किया है। अब इस सिग्नल को क्योंकि हमें आगे यूज़ करना है तो हम इसको स्टोर कर लेंगे। तो एक वेरिएबल इसको नाम दे देंगे, हमने ये नाम दे दिया है इंट सिग्नल। तो इंट सिग्नल नाम देके हमने इसको सिग्नल नाम के वेरिएबल में स्टोर कर लिया। तो अब जो भी वैल्यू आएगी, जीरो आए चाहे वन आए, वो हमें सिग्नल में रिसीव हो जाएगी। अब हम इसी सिग्नल की वैल्यू के साथ कंडीशन बना देंगे। इफ़ सिग्नल, अगर सिग्नल की वैल्यू ज़ीरो आ रही है यानी कि ऑफ है, तो हमें अपना बजर भी ऑफ रखना है। तो इस केस में हम क्या करेंगे, डिजिटल राइट करेंगे और जो बजर वाली पिन है, बजर की पिन कौन सी है, दो नंबर पिन है, उसको हम क्या कर देंगे, लो कर देंगे, यानी ज़ीरो कर देंगे। ठीक है, इसके बाद अब हम लिखेंगे एल्स ब्लॉक। एल्स ब्लॉक में हमें क्या करना है, एल्स ब्लॉक में यानी अगर वो चीज़ ऑफ रहे, यानी कि सिग्नल ज़ीरो के अलावा वन आ रहा है, तो हमें क्या करना होगा, हमें अपने जो बजर को भी ऑन कर देना होगा। तो यहाँ पे डिजिटल राइट टू कॉमा वन, ठीक। तो ये हमारा पूरा कोड हो जाएगा how to interface buzzer with button. ठीक है, तो बजर को कैसे हम इंटरफेस करेंगे ये हमने यहाँ पे देख लिया। अब इसको हम रन करके देखते हैं, कोड में कोई एरर तो नहीं है, और उसके बाद इसको चेक करेंगे। ठीक है, कोई एरर नहीं है। अब हम इसे चेक कैसे करेंगे, अभी देखिए यहाँ पे हम जाते हैं और बटन वाले उस पर जाके हम क्लिक करेंगे। तो जैसे ही हम बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो है ये बटन की आवाज़ आपको सुनाई देगी। ठीक है, तो अभी आप ध्यान से सुनेंगे, ये बटन की आवाज़ आएगी। ठीक, जैसे ही मैं बटन दबा रहा हूँ ये बजर आपका साउंड प्रोड्यूस कर रहा है। ठीक है, आप इसे क्लियरली सुन पा रहे होंगे। तो यानी कि ये प्रोग्राम हमारा काम कर चुका है। अपने आप वो साउंड प्रोड्यूस नहीं कर रहा, जब हम उसको यहाँ पर दबाने के लिए जा रहे हैं तब उसमें साउंड आ रहा है, और जितनी देर तक दबा के रखेंगे उतनी देर तक उसमें साउंड आएगा। ओके, तो आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। और मैं आपको जितने भी प्रैक्टिकल क्वेश्चंस आपको करा रहा हूँ, आप अगर इन्हें ही अच्छे से प्रैक्टिस करके चले जाते हैं तो आपको मिनिमम दो क्वेश्चन आपके पेपर में सेम टू सेम मिल जाएंगे। और दो क्वेश्चन आप अगर सही से कर आते हैं तो आपके फिफ्टी प्लस मार्क्स आसानी से आ जाएंगे। और वाइवा के लिए जो मैं चीज़ें इनके बारे में बता रहा हूँ, यही चीज़ें वाइवा में भी यही क्वेश्चन पूछे जाएंगे, क्योंकि आपका प्रैक्टिकल और वाइवा बिल्कुल सेम इसी चैप्टर से आता है, बाकी वो और कुछ नहीं पूछते हैं। आपको आर्डिनो के बारे में, ब्रेडबोर्ड के बारे में और जितने भी सेंसर एक्चुएटर्स आपको बताए गए हैं उनके बारे में पता होना चाहिए। और कोड आपको पेपर में क्योंकि लिख के आना है, इस वजह से कोड लिखना आना चाहिए। ठीक है, तो ये आपके प्रिपरेशन के लिए एनफ होगा। Thanks for watching this video.